तो दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हिमाचल की शिक्षा व्यवस्था सुधार रही सुक्खू सरकार, टीचर्स की ट्रेनिंग और छात्र मूल्यांकन के लिए होगा स्विफ्ट चैट एआई का इस्तेमाल। जे शिमला के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के प्रशिक्षण, छात्रों के मूल्यांकन व स्कूलों के निरीक्षण के लिए बड़ा बदलाव किया गया है। इसके लिए स्विफ्ट चैट एआई तकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा। वहीं मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने गुरुवार को विद्या समीक्षा केंद्र का लोकार्पण किया। यह महत्वाकांक्षी योजना समग्र शिक्षा अभियान हिमाचल और कैनवे जीनियस के सहयोग से शुरू की गई है। बारिश बर्फबारी के लिए हो जाओ तैयार, प्रदेश में इस दिन से करवट बदलेगा मौसम। जो भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि आईएमडी ने Himachal Pradesh में चालू सप्ताह के दौरान शुष्क मौसम के अनुमान जताए हैं, लेकिन इसकी सिनोप्टिक प्रणाली ने संकेत दिया है कि अगले सोमवार को राज्य में भारी बर्फबारी और बारिश हो सकती है, जिससे तापमान में अचानक गिरावट आने के आसार हैं। वहीं विभाग ने कहा कि वर्तमान में उत्तरी पश्चिमी हिमालय राज्यों में तड़के कोहरे के मौसम का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन न्यूनतम और अधिकतम तापमान मुख्य रूप से सामान्य है। वह अगले दो से तीन दिनों में अधिकतम तापमान में मामूली सुधार होने के आसार हैं। वह अगले सप्ताह हालांकि एक पश्चिमी विक्षोभ के उत्तरी पश्चिमी हिमालय के कई हिस्सों में आने का अनुमान है और यह सत्ताईस नवंबर की दोपहर से भारी बर्फबारी और बारिश ला सकता है। कृषि बागवानी के बाद मछली पालन से मजबूत होगी आर्थिकी, युवाओं को नब्बे फीसदी अनुदान देगी सरकार। जो कृषि और बागवानी के बाद Himachal Pradesh में मछली पालन रोजगार का जरिया बनेगा। वह प्रदेश सरकार मछली पालन के लिए नीति तैयार कर रही है। वह प्रदेश के किस क्षेत्र में कौन सी मछली का उत्पादन किया जा सकता है, इसके लिए सर्वे किया जाएगा। वह युवाओं को मछली पालन पर नब्बे फीसदी तक अनुदान दिया जाएगा। वह प्रदेश में पैदा होने वाली मछली की मार्केटिंग के लिए बाहरी राज्यों और विदेशों तक सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। बता दें कि हिमाचल में फिश फिश फार्मिंग की शुरू करने के लिए सरकार बेरोजगार युवाओं को आर्थिक और तकनीकी मदद उपलब्ध करवाएगी। विद्या समीक्षा केंद्र का शुभारंभ, एक्सपोजर विजिट के लिए सिंगापुर जाएंगे दो सौ शिक्षक। जय मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने वीरवार को सरकारी आवास ओक ओवर से विद्या समीक्षा केंद्र का लोकार्पण किया। यह महत्वाकांक्षी योजना राज्य परियोजना कार्यालय, समग्र शिक्षा और कानवे जीनियस के सहयोग से शुरू की गई है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि स्विफ्ट चैट एआई यानी कि कृत्रिम मेधा द्वारा संचालित विद्या समीक्षा केंद्र Himachal Pradesh के सभी स्कूलों को प्रौद्योगिकी और डेटा संचालित प्रणाली से सक्षम बनाएगा। स्वदेशी रोबोट तैयार करेगा घर के कई काम, मंडी आईआईटी के मार्गदर्शन में टीम को मिली सफलता। जी अब आपके घर के कई काम देश के में तैयार रोबोट करेगा, बस आपको उसे निर्देश देना है। बस सबसे खास बात यह है कि इसकी कीमत भी कम होगी और अब जर्मनी, जापान और चीन से रोबोट मंगवाने की जरूरत नहीं रहेगी। जहां विदेशों में इस तरह का रोबोट करीब बत्तीस लाख में मिलता है, जबकि स्वदेशी रोबोट की कीमत करीब उन्नीस लाख रुपये तक होगी। वह दावा किया जा रहा है कि अपनी तरह का देश का पहला ऐसा रोबोट है जो इस रोबोट को आईआईटी मंडी के मार्गदर्शन में पांच लोगों की टीम ने तैयार किया है।
हरोली में तीन करोड़ की लागत से बनेगी ट्रैफिक पार्क, आधुनिक सुविधाओं से होगा लेस। जिला ऊना के हरोली विधानसभा क्षेत्र के तहत रामपुर हरोली पुल के नजदीक सोमभद्रा नदी के पास परिवहन विभाग के माध्यम से भव्य ट्रैफिक पार्क का निर्माण किया जाएगा। वहीं डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री ने बताया कि इस ट्रैफिक पार्क के लिए करीब तीन करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत कर दी गई है, जबकि सत्रह दशमलव पाँच कनाल भूमि परिवहन विभाग के नाम हस्तांतरित की जा रही है और जल्द इस परियोजना का काम यहाँ पर शुरू किया जाएगा। वहीं मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि विधानसभा क्षेत्र का विकास अब अगली पुश्तों को सुगमता उपलब्ध कराने के लिए किया जा रहा है। वहीं ट्रैफिक पार्क के बनने से यहाँ पर आधुनिक ट्रैक का निर्माण होगा जो सेंसर बेस्ड रहेगा और यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस के लिए परीक्षा लेने के लिए साथ साथ गाड़ियों की पासिंग की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं हरोली रामपुर पुल के साथ लगती सरकारी भूमि की जानकारी जुटाई जा रही है, जहां पर एक बड़े स्टेडियम के निर्माण के लिए कदम उठाए जाएंगे। वहीं भविष्य में जल शक्ति विभाग के अधीक्षण अभियंता कार्यालय बनाने की रूपरेखा भी तैयार की जा रही है। कांग्रेस की सातवीं गारंटी बदली, अब सभी सरकारी स्कूलों में पहली से अंग्रेजी। जब विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस की सातवीं गारंटी थी कि प्रदेश में अंग्रेजी माध्यम के चार स्कूल खोले जाएंगे, लेकिन विचार विमर्श के बाद अब प्रदेश सरकार ने तय किया है कि इसकी जगह प्रदेश के सभी सरकारी विद्यालयों में पहली कक्षा से अंग्रेजी पढ़ाई जाएगी। ये बात सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में कही। सरकारी स्कूलों में प्रिंसिपल व एसएमसी तय करेंगे छात्रों की वर्दी का रंग। जे सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आज विद्या समीक्षा केंद्र के शुभारंभ के बाद मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि सरकार ने तय किया है कि सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल एसएमसी के साथ मिलकर अपने अपने स्कूलों की वर्दी का रंग तय करेंगे, यानी सभी सरकारी स्कूल के बच्चे एक जैसी वर्दी नहीं पहनेंगे। वह नए सत्र से सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे भी निजी स्कूलों के बच्चों की तर्ज पर अलग अलग रंग की वर्दी में नजर आएंगे। बता दें कि स्कूल हेडमास्टर और प्रिंसिपल को एसएमसी से चर्चा करने के बाद रंग चुनने का फैसला लेने को कहा गया है। ड्यूटी के दौरान सेना के जवान की हृदयघात से मौत, आज किया जाएगा अंतिम संस्कार। जे उपमंडल झडुंदा की ग्राम पंचायत गेहड़वी के चंगर गांव निवासी सेना के जवान की हृदयघात से मौत हो गई। वह नई दिल्ली में अपनी सेवाएं दे रहे थे। इसकी खबर मिलते ही क्षेत्र में माहौल गमगीन हो गया। वह जानकारी के अनुसार सेना में नायक के पद पर कार्यरत विनोद कुमार पुत्र सतपाल इन दिनों नई दिल्ली में अपनी सेवा दे रहे थे। hpssc पेपर लीक मामले में दो आरोपियों को मिली जमानत, एक की रद्द। जी हाँ, भंग हो चुके hpssc में पेपर लीक मामले में गुरुवार को दो आरोपियों को जमानत मिल गई है। वह दोनों आरोपी जेई सिविल के पेपर लीक मामले से जुड़े हैं। वह कोर्ट ने एक आरोपी की जमानत खारिज कर दी है। वह वरिष्ठ अधिवक्ता रोहित शर्मा ने बताया कि जेई सिविल के पेपर लीक मामले के आरोपियों रंजीत, मुकेश भारती और रवि कुमार की जमानत अर्जी पर गुरुवार को सुनवाई हुई। वह कोर्ट ने मुकेश और रंजीत को जमानत दे दी, वह जबकि एक और आरोपी रवि कुमार की जमानत याचिका खारिज हो गई। वह रवि कुमार न्यायिक हिरासत में ही रहेगा और विजिलेंस की ओर से चालान पेश होने के बाद दोबारा जमानत की अर्जी दाखिल करेगा। वह जेई सिविल मामले की मुख्य आरोपी निलंबित वरिष्ठ सहायक उमा आजाद और नितिन आजाद ने अभ्यर्थियों से पैसा लेकर पैसा लेकर पेपर लीक किया था। वह पुलिस अधीक्षक विजिलेंस मंडी राहुल नाथ ने मामले की पुष्टि की है।
हिमाचल सरकार ने छह अधिकारियों को एचएएस में प्रमोट किया, आदेश जारी। जब Himachal Pradesh सरकार ने छह अधिकारी को प्रमोट कर एचएएस कैडर में शामिल किया है। वह गुरुवार को कार्मिक विभाग से जारी आदेश के अनुसार कर एवं आबकारी विभाग में सहायक आयुक्त नियुक्त ललित कुमार, पद्मा अच्छा पद्मा, अश्विनी कुमार और पंकज सूद को प्रमोट किया गया है। वह जिला कल्याण अधिकारी नरेंद्र सिंह और जिला कोषाधिकारी सुरेंद्र कुमार कटोच को भी एचएएस कैडर में शामिल किया गया है। वह ललित कुमार को एसडीएम एसडीएम थुनाग, पद्मा को जिला पर्यटन विकास अधिकारी सोलन, अश्विनी कुमार को एसडीएम कोटखाई, नरेंद्र सिंह नरेंद्र सिंह को एसडीएम करसोग, सुरेंद्र कुमार कटोच को संयुक्त आयुक्त नगर निगम मंडी और पंकज सूद को केंद्रीय सहकारी बैंक सोलन का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। लड़कियों की शादी की उम्र बढ़ाना चाहती है सरकार, पोर्टमोर में बोले सुक्खू। Himachal Pradesh के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने गुरुवार को एक बड़े कदम की ओर इशारा करते हुए कहा कि सरकार राज्य में लड़कियों की शादी की उम्र बढ़ाने पर विचार कर रही है। इसके लिए कानूनी पहलुओं का अध्ययन करने का काम सचिव स्तर का समूह करेगा। वह सीएम पोर्टमोर राजकीय कन्या मॉडल स्कूल के वार्षिक उत्सव में पुरस्कार वितरण कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। वह कार्यक्रम में शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि शादी की उम्र बढ़ाए जाने से लड़कियों को आगे पढ़ने के लिए मौके मिलेंगे। वह सीएम ने दोहराया कि पुलिस बल में महिलाओं को तीस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। वह शिक्षा में गुण अच्छा गुणात्मक सुधार के लिए बेहतर कार्य करने वाले दस स्कूलों को राज्य स्तर तक जिला स्तर पर पाँच पाँच स्कूलों का चयन किया जाएगा। साथ ही सीएम ने स्कूलों में कक्षाओं को स्मार्ट बनाने का भी ऐलान किया। फिर उन्होंने पोर्टमोर स्कूल में छात्राओं के गर्ल्स हॉस्टल के लिए पाँच करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले हॉस्टल का भी शिलान्यास किया। वहीं सीएम ने वर्ष 2021-22 के मेधावी विद्यार्थियों को श्रीनिवास रामानुजन योजना के तहत टैबलेट प्रदान करने का शुभारंभ करते हुए 16 मेधावी विद्यार्थियों को टैबलेट प्रदान किए। वह टैबलेट हासिल करने वाले स्टूडेंट को आधी से ज़्यादा लड़कियां हैं। बच्चे को बिना हेलमेट के टू व्हीलर पर बिठाया तो खैर नहीं, नियम लागू। जी अगर आपने छोटे बच्चे को बिना हेलमेट गाड़ी में बिठाया तो फिर खैर नहीं, वह चालान तो बनेगा ही, साथ में गाड़ी भी जब्त हो जाएगी। वह हिमाचल में यह नियम गुरुवार से लागू हो गया है। वह नियम के अनुसार नौ महीनों से चार साल तक के बच्चों को टू व्हीलर में साथ बिठाने पर चालक और बच्चे दोनों को हेलमेट पहनना हो पहनना ही होगा। इस नियम के लागू होते ही उन परिवारों की उन परिवारों की शामत आ गई है वह जो सुबह बच्चों को स्कूल छोड़ने या लाने के लिए केंद्रीय मोटर व्हीकल एक्ट 2022 के इस खास प्रावधानों का उल्लंघन करते हैं। इसी तरह दंपति टू व्हीलर पर नौ महीने के बच्चे को भी ले जाते हैं, वह अब उन्हें भी हेलमेट के नियम का पालन करना होगा। वह केंद्रीय मोटर वाहन कानून 2022 में यह साफ कहा गया है कि नौ महीने से लेकर चार साल के बच्चे को टू व्हीलर में ले जाने पर उसे क्रैश हेलमेट पहनना जरूरी है। वह साथ ही गाड़ी की स्पीड 40 किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा नहीं हो सकती है। वह Himachal Pradesh में हुई 550 सड़क दुर्घटनाओं की वजह ओवर स्पीड और लापरवाही है।
लूथन गो अभ्यारण्य के मामले में हिमाचल सरकार को हाईकोर्ट का नोटिस। जब हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने कांगड़ा जिले के लूथन में साढ़े तीन करोड़ रुपए की लागत से बने राधे कृष्ण गो अभ्यारण्य को बंद करने की मांग से जुड़े मामले पर सरकार को नोटिस जारी किया है। खंडपीठ ने याचिका ने पवन कुमार याचिका याचिका पर सुनवाई करने के पश्चात प्रतिवादियों को नोटिस जारी किया। वह प्रार्थी ने मुख्य सचिव सहित पशुपालन विभाग के सचिव, वन सचिव, गो सचिव, आयोग बालूगंज के निदेशक, केंद्रीय पशुपालन विभाग के सचिव और एनिमल वेलफेयर बोर्ड को प्रतिवादी बनाया है। वह कोर्ट ने इन प्रतिवादियों को दो सप्ताह के भीतर याचिका का जवाब दायर करने के आदेश दिए हैं। वह बता दें कि मामले में दिए तथ्यों के अनुसार 23 जनवरी 2019 को प्रदेश सरकार ने प्रदेश को आवारा पशु मुक्त करने के लिए प्रत्येक जिले में कम से कम एक पशु अभ्यारण्य स्थापित करने के बारे दिशा निर्देश तय किए थे। मैं इकतीस जुलाई 2020 को पशु विभाग ने अभ्यारण्यों में पशुओं की देखरेख संबंधित एसओपी जारी किया। मैं सात अप्रैल 2021 को एक और एसओपी जारी कर गो सदनों की कार्यप्रणाली तय की गई। मैं 20 जनवरी 2022 को सरकार ने कांगड़ा के ज्वाला जी के लूथन में राधे कृष्ण गो अभ्यारण्य स्थापित करने का निर्णय लिया। मैं दो साल में वहां 1310 आवारा गायों को रखा गया और और इन्हीं दो वर्षों में 1200 गायें कुपोषण और बीमारी से मारी गई। वह प्रार्थी ने इस अभ्यारण्य को लूथन में बंद कर किसी अन्य उपयुक्त स्थान पर स्थापित करने का आदेश जारी की मांग की है। मैं कोर्ट ने प्रार्थी के लगाए आरोपों पर सरकार और गो सेवा आयोग से जवाब तलब किया है। वह मामले पर सुनवाई 4 दिसंबर को निर्धारित की गई है। तातापानी में अवैध कब्जे को लेकर हाईकोर्ट ने सुख सरकार से मांगा जवाब। जब हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने धार्मिक पर्यटन स्थल तातापानी की मुख्य सड़क पर अवैध अतिक्रमण करने से जुड़े मामले में प्रदेश की सुख सरकार से जवाब मांगा है। वहीं याचिकाकर्ता चंद्रकांत शर्मा ने सड़क के दोनों ओर अतिक्रमण कर बनाई इमारतों को हटाने की मांग की है। वह खंडपीठ ने मामले को गंभीरता से लेते हुए प्रदेश सरकार सहित लोक निर्माण विभाग, डीसी मंडी व एसडीएम करसोग को नोटिस जारी कर याचिका में उठाए मुद्दों पर जवाब दायर करने को कहा है। वह याचिकाकर्ता के अनुसार पर्यटन नगरी होने के नाते वह कई बार ततापानी क्षेत्र में आया, परंतु वहां पर उसे गाड़ी को पार्क करने में अनेक दिक्कतें का सामना करना पड़ा। वह सड़क की तंग हालत देखकर जब उसने स्थानीय लोगों से बात की तो पता चला कि कुछ लोगों ने सड़क के दोनों ओर अवैध कब्जे कर रखे हैं। मनाली में बवाल के बाद डीसी ने उठाया बड़ा कदम, लगेंगे सीसीटीवी कैमरे, होगा जुर्माना। जी हां, मनाली में खुले में कूड़ा फेंकने वाले को हार पहनाने से पिछड़े हंगामे के बाद गुरुवार को डीसी आशुतोष गर्ग ने कूड़ा फेंकने वाले स्थानों पर सिम कार्ड वाले सीसीटीवी कैमरा लगाने को कहा है, मैं ताकि कूड़ा फेंकने वालों को पहचाना जा सके। वे जिला पर्यावरण समिति की बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। वे डीसी ने अपशिष्ट पदार्थ को स्रोत पर ही अलग अलग करने और लोगों को खुले में कूड़ा फेंकने की आदत को बदलने के प्रति जागरूक करने को कहा। मैं कुल्लू में इकट्ठा होने वाले कूड़े के उचित निष्पादन के लिए तीन टन क्षमता का कंपोस्ट और श्रेडर स्थापित किया जा रहा है। वित्तीय अनियमितताओं के चलते ग्राम पंचायत मझोली के सचिव निलंबित। जब विकास खंड कुपवी की ग्राम पंचायत मझोली के पंचायत सचिव नरेश शर्मा को वित्तीय अनियमितताओं के चलते फौरन निलंबित कर दिया गया है। मैं अतिरिक्त उपायुक्त एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी जिला परिषद शिमला अभिषेक वर्मा ने गुरुवार को इसके आदेश जारी किए। वह नरेश शर्मा के खिलाफ अनुशासनहीनता की विभागीय कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी।
छब्बीस व सत्ताईस नवंबर को मतदाता सूची में नाम दर्ज करने हेतु विशेष अभियान। जेएसडीएम मंडी सदर ओमकांत ठाकुर ने बताया कि 26 व 27 नवंबर को मंडी सदर विधानसभा क्षेत्र में मतदाता सूची में नाम दर्ज करने तथा अपात्र लोगों के नाम हटाने के लिए विशेष अभियान आयोजित किया जा रहा है। मैं अभियान के अंतर्गत सभी बूथ लेवल अधिकारी घर घर जाकर छूटे हुए पात्र मतदाताओं का पंजीकरण करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि इसके अतिरिक्त 28 से 30 नवंबर तक राजकीय बल्लभ महाविद्यालय मंडी, आईटीआई मंडी, राजकीय महाविद्यालय कोटली तथा आईटीआई कोटली में विशेष शिविर का आयोजन किया जाएगा, जिसमें सभी पात्र छात्रों का पंजीकरण किया जाएगा। वह आज इस संबंध में मंडी सदर विधानसभा क्षेत्र के सभी बूथ लेवल अधिकारियों और पर्यवेक्षकों के साथ एक बैठक कर रहे थे, जिसमें उन्होंने सभी को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उन्होंने मंडी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के सभी नागरिकों से आग्रह किया कि वह मतदाता सूचियों का निरीक्षण कर पात्र नागरिकों का नाम दर्ज करवाने तथा अपात्र नागरिकों के नाम मतदाता सूची से हटाने में अपना पूर्ण सहयोग प्रदान करें। तीस तक बंद रहेगी सलोनी बिजली दियोटसिद्ध सड़क। जे बड़सर उपमंडल में सलोनी बिजली दियोटसिद्ध सड़क के मरम्मत कार्य के चलते इस सड़क पर वाहनों की आवाजाही तीस नवंबर तक बंद रहेगी। मैं इस संबंध में आदेश जारी करते हुए जिलाधीश हेमराज बैरवा ने बताया कि मरम्मत कार्य को सुचारू रूप से जारी रखने तथा इसे अतिशीघ्र पूरा करने के लिए सलोनी बिजली दियोटसिद्ध सड़क पर यातायात तीस नवंबर तक बंद किया गया है। इस दौरान वाहन चालक कुरपड़ी चौक से शास्त्री नगर, चकमो भैया, सरला चौक, गंगोट सड़क से आवाजाही कर सकते हैं। उन्होंने सभी वाहन चालकों से सहयोग की अपील की है। उत्तरकाशी की टनल में आखिरी चरण में पहुंचा रेस्क्यू ऑपरेशन, किसी भी समय बाहर आ सकते हैं बारह दिन से सुरंग में फंसे श्रमिक। जो उत्तरकाशी की टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों को निकालने की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। बारह नवंबर दीपावली के दिन से सिलक्यारा टनल में फंसे इन मजदूरों को बाहर निकालने के लिए लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। वह पहले गुरुवार तेईस नवंबर देर रात तक रेस्क्यू होने की संभावना थी, लेकिन आखिर समय पर ऑगर मशीन का प्लेटफॉर्म ढह गया, वह जिससे दोबारा तैयार करने में पाँच से छः घंटे लग सकते हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि आज रात को रेस्क्यू नहीं हो पाएगा। वह कल शुक्रवार सुबह तक मजदूरों का रेस्क्यू होने की पूरी उम्मीद है। वह बताया जा रहा है कि अभी दस से बारह मीटर की ड्रिलिंग होनी बाकी है। विद्या समीक्षा केंद्र योजना लागू करने वाला हिमाचल देश का चौथा राज्य, जानिए कैसे ये केंद्र करेंगे स्कूल और छात्रों की मदद। जो हिमाचल में समग्र शिक्षा अभियान कार्यालय में ही तीन करोड़ रुपए की लागत से विद्या समीक्षा केंद्र तैयार किया गया है। मैं हिमाचल में समग्र शिक्षा अभियान के परियोजना निदेशक आईएफएस अधिकारी डॉक्टर राजेश शर्मा के अनुसार हिमाचल में इस परियोजना में केंद्र सरकार के पीएसयू टीसीआईएल का सहयोग रहेगा। मैं इस समीक्षा केंद्र से राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में शिक्षा, शिक्षण, शैक्षणिक ढांचे, छात्रों की परफॉर्मेंस आदि की समीक्षा की जाएगी। वैसे तो ये शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रही इक्यानवे जीनियस नामक संस्था का इनिशिएटिव है, लेकिन हिमाचल में सरकार ने विद्या समीक्षा केंद्र के लिए केंद्र सरकार के पीएसयू टीसीआईएल का सहयोग लिया है। यह केंद्र छात्रों के सर्वांगीण विकास और उनके सीखने की क्षमता, पढ़ाई में कमजोर पहलू, सुधार की गुंजाइश और समूचे शैक्षणिक बिंदुओं में सुधार के उपायों आदि पर समीक्षा करेगा।
रखरखाव टैक्स नहीं देने पर 18 उद्योगों को नोटिस, आईएडीए ने की कार्रवाई। Himachal Pradesh के ऊना जिले के औद्योगिक क्षेत्र मेहतपुर में 18 उद्योगों को आईएडीए यानी कि इंडस्ट्रियल एरिया डेवलपमेंट एजेंसी ने नोटिस भेजकर रखरखाव को लेकर अदा किए जाने वाले टैक्स को जमा करवाने के निर्देश दिए हैं। वहीं आईएडीए का मानना है कि औद्योगिक क्षेत्र में पेयजल सप्लाई से लेकर सफाई और रखरखाव का जिम्मा उन पर है और महज पाँच रुपये प्रति वर्ग मीटर यह टैक्स वसूला जाता है। मैं हैर, वही हैरान की बात हुई है कि स्थानीय औद्योगिक क्षेत्र के कई उद्योग घराने उद्योग घराने दे तो अगर नगर परिषद को अपना हाउस टैक्स जमा करवा रहे हैं और नो रख रखाव चार्ज के तौर पर वसूले जाने वाले टैक्स को अदा करने को लेकर संजीदा है। वह महज पाँच रुपये प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से वसूले जाने वाले रखरखाव टैक्स की वसूली भी ठीक से न होने के कारण आई आईएडीए की माली हालत खस्ता हो चुकी है। कर्नाटक विधानसभा अपनाएगी Himachal Pradesh का पेपरलेस मॉडल। जे कर्नाटक विधानसभा में भी हिमाचल प्रदेश विधानसभा का पेपरलेस मॉडल अपनाया जाएगा। वह कर्नाटक विधानसभा अध्यक्ष यूटी खादर फरीद देश की पहली ई विधान प्रणाली जानने के लिए राज्य विधानसभा सचिवालय पहुंचे और उन्होंने यहां पर ई विधान का मुआयना मुआयना किया। उनके साथ कर्नाटक विधान परिषद के सचिव के आर महालक्ष्मी, कर्नाटक विधानसभा की सचिव एम के एम के विलाक्षी और अन्य वरिष्ठ अधिकारी ई ई विधान प्रणाली का विस्तृत अध्ययन करने आए। इस अवसर पर कर्नाटक विधानसभा अध्यक्ष और अधिकारियों ने राज्य विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया और ई विधान से जुड़े अधिकारियों के साथ बैठक की। दस हजार पाँच सौ पैंतालीस मेधावियों को टैबलेट वितरण शुरू, मुख्यमंत्री ने पोर्टमोर में छात्रों को किया सम्मानित। जिस शिमला के पोर्टमोर स्कूल में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस के टॉपर छात्रों को टैबलेट वितरण का शुभ आरंभ किया। वह शिक्षा निदेशालय श्रीनिवास रामानुजन डिजिटल डिवाइस योजना के तहत इसका आवंटन कर रहा है। इस मौके पर शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर भी मौजूद रहे। वह उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा ने बताया कि इस योजना के तहत स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला के दसवीं दसवीं के छियालीस सौ पचपन, बारहवीं के अड़तालीस सौ उन्नीस और HPU से संबद्ध स्नातक अंतिम वर्ष के एक एक हज़ार इकहत्तर, बी ए, बी एस सी तथा बी कॉम मेधावियों को दस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस टैबलेट बांटे जाएंगे। वे मेधावी विद्यार्थियों की सूची उपनिदेशक कार्यालय को भेजी भेजी है। वे उपनिदेशक शिक्षा यानी कि उच्चतर और कॉलेज प्राचार्य अपने स्तर पर लाभार्थी छात्रों को टैबलेट वितरण करेंगे। वह संबंधित उपनिदेशक शिक्षा कार्यालय तथा कॉलेज प्राचार्य वितरण के लिए अपने स्तर पर योजना तैयार करेंगे। स्थित मीरू के जंगल में धधक रही आग, 25 हेक्टेयर में जली वन संपदा, राख हुई जड़ी बूटियां। जब किन्नौर जिला के कड़छम के नजदीक मीरू के जंगल सहित घासनी में वीरवार सुबह आग लग गई। वह आग की सूचना मिलते ही वन विभाग सहित अग्निशमन विभाग व पुलिस की टीम पहुंची और आग पर काबू पाने की कोशिश की, लेकिन कई हेक्टेयर में फैलने के कारण आग पर काबू पाना मुश्किल हो गया। वह वन विभाग ने ड्रोन से भी आग को नियंत्रण करने की कोशिश की। बता दें कि आग से करीब 25 हेक्टेयर भूमि में वन संपदा को नुकसान पहुंचा है। वह वन्य जीव भी आग की भेंट चढ़ गए। वह कई जड़ी बूटियां भी राख हो गई है। वह वन विभाग कल्पा के आरओ मनमोहन सिंह ने बताया कि आग पर काबू नहीं पाया जा सका है।
हमीरपुर के विकास को मिलेगी गति, अनुराग ठाकुर ने मार्च तक एनएच और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को जल्द पूरा करने के दिए निर्देश। जी हमीरपुर भवन में जिला विकास समन्वय एवं निगरानी समिति की बैठक की अध्यक्षता अनुराग सिंह ठाकुर ने की है। वह बैठक में विभिन्न इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट और सरकार की कल्याणकारी योजनाओं की प्रगति की समीक्षा की गई। में स्थानीय लोगों की समस्याओं का भी प्राथमिकता के आधार पर निवारण किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस वित्तीय वर्ष की आखिरी तिमाही में इन सभी योजनाओं के लक्ष्य पूरे होने चाहिए। अब साइबर ठगी का नया तरीका अपना रहे शातिर, फास्टैग रिचार्ज के नाम पर लोगों से कर रहे ठगी। जो फास्टैग रिचार्ज ऐप साइबर ठगों के लिए ठगी का हथियार बन गई है। अभी तक साइबर ठग लोगों को केवाईसी, आधार से पैन लिंक और बिजली बिल के नाम पर ठग रहे थे, लेकिन उन्होंने अपना तरीका बदलते हुए फास्टैग रिचार्ज का झांसा देकर ठगी शुरू कर दी है। ऐसे पुलिस ने किसी के कहने पर फोन में ऐप डाउनलोड न करने एवं सतर्क रहने की एडवाइजरी जारी की है। मैं देश के शहरों में टोल पर फास्टैग सुविधा शुरू की गई है। वह फास्टैग रिचार्ज साइबर ठगों के लिए अवसर बन गई है। बता दें कि साइबर ठग लोगों को फास्टैग रिचार्ज रिचार्ज के नाम पर ऐप डाउनलोड करने का झांसा दे रहे हैं। मैं साइबर एक्सपर्ट्स के अनुसार फास्टैग रिचार्ज के लिए ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। ऐसी फोन कॉल और ठगों से सावधान रहने की जरूरत है। वह साइबर ठग मोबाइल पर मैसेज के जरिए एक लिंक भेजते हैं, जैसे इस लिंक पर क्लिक करके ऐप डाउनलोड ऐप डाउनलोड करने को कहते हैं। ऐसा करने से मोबाइल में मौजूद ई वॉलेट और मैसेजिंग ऐप की जानकारी साइबर साइबर ठगों के पास चली जाती है और वे आसानी से आपका मोबाइल वॉलेट और मैसेजिंग ऐप का क्लोन अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेते हैं। इसके बाद ठग ऐप के जरिए खाते से राशि उड़ा लेते हैं। वह कई मामले में एक लिंक के साथ मैसेज भेजते हैं और उस पर क्लिक के लिए कहते हैं। जैसे यू, जैसे यूजर क्लिक करता है तो खाते से रुपये गायब हो जाते हैं। कामगारों को पाँच लाख की चिकित्सा सहायता कामगार कल्याण बोर्ड के निदेशक मंडल की बैठक में बोले शांडिल। जे निर्माण कार्य को करते समय यदि कामगार अस्वस्थ हो जाता है या, या विकलांग हो जाता है तो उसे चिकित्सा सहायता के रूप में पाँच लाख रुपए तक की राशि उपलब्ध कराई जा रही है। बता दें कि श्रम एवं रोजगार मंत्री डॉक्टर कर्नल धनराम शांडिल बुधवार को कामगार कल्याण बोर्ड के निदेशक मंडल की बैठक में बोल रहे थे। Himachal Pradesh भवन एवं अन्य निर्माण कामगार कल्याण बोर्ड के निदेशक मंडल की बुधवार को हिमाचल हॉलीडे होम शिमला में तैंतालीसवीं बैठक आयोजित की गई। वह बैठक की अध्यक्षता श्रम एवं रोजगार तथा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर कर्नल धनराम शांडिल ने की। वह निदेशक मंडल की बैठक में वित्तीय वर्ष 2022-23 के खातों तक वार्षिक योजना रिपोर्ट 2021-22 को मंजूरी दी गई है। वह निदेशालय कल्याण बोर्ड तथा फील्ड में निरीक्षण कार्यशाला पंजीकरण व ई टैक्सी योजना के तहत कामगार कल्याण अधिकारी को टैक्सी किराए पर लेने का निर्णय लिया गया। जबकि विभिन्न फर्मों के लंबित लगभग चार करोड़ बिरासी लाख के बिलों को अदायगी करने का निर्णय लिया गया। शिमला में दबोचे हरियाणा के तस्कर, फागू में पुलिस ने मौके पर बरामद किया एक सौ उनासी किलो अंठानवे ग्राम चिट्टा, छानबीन शुरू।
जे शिमला पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए फागू के पास चिट्टे के साथ हरियाणा के तीन तस्करों को पकड़ा है। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से एक सौ उनासी किलो अंठानवे ग्राम चिट्टा बरामद किया है। आरोपियों के कब्जे से पकड़े गए चिट्टे की कीमत लाखों में बताई जा रही है। वह पुलिस पता लगा रही कि आरोपी चिट्टा कहां से लेकर आए और कहां सप्लाई करने जा रहे थे। वह पुलिस की पूछताछ में आरोपियों से चिट्टा माफिया से जुड़े कई अहम खुलासे हो सकते हैं। बता दें कि चिट्टे के इस मामले में अभी और भी गिरफ्तारियां हो सकती है। मैं एसपी संजीव गांधी शिमला में कार्यभार कार्यभार संभालने के बाद दस माह में शिमला पुलिस ने चिट्टा माफिया की कमर तोड़कर रख, रख दी है। इस साल में अब तक शिमला पुलिस ने एनडीपीएस के तहत के 400 मामले दर्ज किए हैं और 635 लोगों को गिरफ्तार किया है। चलिए वो चलते हैं आज की आखिरी खबर। चीन ने फिर हिला दी दुनिया, एक और महामारी, बच्चे पर ज्यादा अटैक, डब्ल्यू एच की चिंता बढ़ी। जी चीन से एक बार फिर दुनिया को हिलाने वाली खबर है, वह जिसने विश्व स्वास्थ्य संगठन को भी चिंता में डाल दिया है। वह चीन के वुहान से वर्ष 2019 में एक महामारी आई थी, वह जिसने बुलेट ट्रेन की स्पीड से दुनिया में जड़ें फैला दी थी। वह कोरोना से बाहर निकलने में सभी देशों को अढ़ाई से तीन साल लग गई थे और अभी भी इस महामारी का वसूल नाश से वसूल नाश नहीं हो पाया है। मैंने इसी बीच अब एक और महामारी चीन से भी पनपने लगी है, वह जिसका टारगेट बच्चे हैं, यानी दुनिया को एक बार फिर नई महामारी का डर सताने लगा है। वह बड़ी बात यह है कि इस रोग का जन्म भी उसी देश से हो रहा है जिसने कोरोना को जन्म दिया था। वह बता दें कि हाल ही में तेरह नवंबर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में राष्ट्रीय स्वास्थ्य आयोग के चीनी अधिकारियों ने चीन में श्वसन रोगों की घटनाओं में वृद्धि की सूचना दी थी। वह चीनी अधिकारी ने इस वृद्धि के लिए कोविड नाइन्टीन प्रतिबंधों को हटाने और इन्फ्लुएंजा, माइकोप्लाज्मा निमोनिया, सामान्य जीवाणु संक्रमण जो आमतौर पर छोटे बच्चों को प्रभावित करता है, वह श्वसन सिंकाइटियल वायरस और, और सार्स कोव टू जैसे ज्ञात रोगजनकों के प्रसार को जिम्मेदार ठहराया। मैं अधिकारी ने स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं से सामुदायिक सेटिंग्स में रोग निगरानी बढ़ाने के साथ साथ रोगियों के प्रबंधन के लिए स्वास्थ्य प्रणाली की समक्ष क्षमता को मजबूत करने की आवश्यकता पर बल दिया है। दोस्तों, आज की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।